तो यार दोस्तों रोईश शर्मा दुबाई आई 103.8 में इंडर्वियू देते हुए अपने इंडियन क्रिकेट टेम के फ्यूचर के बारे में और अपने रिटार्मेंट के बारे में बोले ये कोई personal milestone और personal stats and goals के बारे में नहीं है ये इस बारे में है कि हम सभी 11 प्लेयर्स टीम के लिए क्या ला सकते है और उसमें ट्रॉपी जितना भी है the journey has been wonderful it has been 17 years मुझे अभी भी कुछ और साल खेलना है और world cricket में कुछ impact छोड़ू ये उम्मीद करता हूँ तो रोहिद शर्मा ने अपने international career को लेकर long term vision का संकेत दिया है रोहिद भाई ने fearless cricket खेलने का और आकडो को अपने उपर हावी ना होने देने पर अपना ध्यान केंद्रित किया है तो दोस्तो आपकी इस पर क्या राय है आप मुझे comments करके ज़रूर बताना तो दोस्तो ऐसे ही IPL से जुड़े update के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में